रोतक नेशनल हाईवे नंबर 9 सापला बाईपास पर सवारियों से भरी एक प्राइविट बस अनियंत्रित होकर सड़क से नीचे पलट गई बस में सवार 40 के करीब सवारियां गंभीर रूप से घायल हुई रागीरों ने ही पलटी हुई बस से इन सवारियों को बाहर निकाला और आनन फानन में सापला के सरकारी अस्पताल में इनको भरती कराया गया जहां से कंभीर हालत में रोतक पीजी आई भीज दिया गया गटना के सूचना पर सापला थाना पुलिस मौके पर पहुची और गटना के कार्णू के जाच में जुच गाई रोतक से विकास सोल्यान की रिपोर्ट गटना में 100 कंट्रोल से फोन आया था एक पस खाई में पल्टी है जिसमें 10 क्यास पास हो आ रही है तो अधर खोड़ी चोटी-बोटी तो लगटी है जादा नुक्सान नहीं गए ठीक है यह गाड़ी तो आता है यह गाड़ी वाले में ब्रेक लो लिया उसके गाड़ी ब्रेक मारे तो बस ऐसंदुली दोगा बस यह उसमें दिल जा तो आप सपोर्ट पर पर उंचे हैं कित मेरा राजस जी आप उसी बस में थे जो पल्टी है कितने चोटे आई आई आप और कितने सवारियां थे उसमें कैसे हुआ यह आज़ा कहां से आ रहे थे आप बादर कि तो कैसे हुआ है यह क्या ड्राइब कार नमरे के लिए कार बाड़े नहीं कितने सवारियां दे उसमें आप उसी जाड़ी में थे जिसमें तो कैसे क्या पुल्टी है यह कैसे वा अगे पता नहीं कोई आया है क्या है एक दम ऐसे करने लगे ना तो हमने का कि भी गाड़ी सपीड पे थाया तो हमने का थोड़ी ब्रेक मार लो आप इसे बरेक नहीं लगी क्या है तीन पल्टे खा पिक तो कितनी सवारियां थी लगबगी से पूरी भरी भी थी बस थो किसी को चोटे लगी है सब भी को लगी किसी को गूम किसी को सीर फटे किसी की टांगे टूटी किसी को बस बहुत ही लगी है चोटे तो क्या ड्राइवर लापरवाई से चला रहा था बसको उसी की लापरवाई है अगर कोई आया तो ब्रेक मार ले नहीं है तो सपीड ब्रेकर है तो उसको करो आप कह कहां से आ रहे थे आप हम दिल्ली से आ रहे थे दिल्ली से कांद कांद पीरा गड़ी से आ रहे थे रो तक जाना था रो तक आना था भी आ उनको पेलो